हाँ तो दोस्तो नाइका आईप्यो के वारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे इस आईप्यो के नर आपको अप्लाइ करना चाहिए या नहीं चलिए शुरू करते हैं तो दी कि यहाँ पर अगर हम सबसे पहले कंपनी की अगर हम बात करें तो 2012 में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी यानि के राउंड एट टू नाइन ये इस कंपनी को चालू हुए हो चुके हैं तो ढखी कि ये en Khan CDC platform है यानि कि इनका technology पर भी ये काम करते हैं यानि कि आप online भी इनके product खरीच सकते हैं और offline भी इनके products available हैं तो ये companies क्या बेचती है तो अगर आप देखे होगे तो beauty, personal care, patient products और उसके अंदर उनके खुद के brand product भी involved हैं तो वहां पर अगर देखा जाए तो इनका जो cost वगेरा है जो manufacturing cost वगेरा वो काफी बस्ता है तो कि direct अगर product लेकर वो अगर अपने brand नेम पे बेचेंगे तो वहां पर एक reselling का direct benefit इने मिल जाता है अभी जो company अभी डो segments के अदर ये company काम कर रही है एक तो है beauty and personal care यानि कि जो cosmetic products वगेरा होते हैं वो और उसके बाद अगर हम बात करें नाइका फेशन की तो apparel और accessories apparel यानि कि जो clothes वगेरा होते हैं फेशन प्रोड़क्स वगेरा होते हैं वो तो ये सारी चीजे accessories में आती है अब देखिए अगर हम बात करें तो company की काफ़ी अच्छा यहाँ पे company का product है तो कि अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा यह देखिए skin care, hair care मतलब हर तरीके के cosmetic products यहाँ पे company के पास है और उसके अलावा यहाँ पे जो apparel और उसका जो business का apparel और accessories का तो यहाँ पे product diversification काफी ज़्यादा है अब अगर हम देखेंगे तो अभी जो company के जो apparel और accessories है उसके अंदर अभी 139950 brand है अब इतने brand के products अभी company बेच रही है अगर नाइका fashion की अगर हम बात करें तो इसके अंदर भी company के पास एक खुड की brand है देखें यहाँ पर अगर हम brand देखें तो काफी ज़्यादा brand यहाँ पे company के पास already है और देखें यहाँ पर जो company है online और offline दोनों में available है यानि कि जो लोग होते है न offline में shopping नहीं कर सकते तो उनके लिए यहाँ पे offline model भी company ने रखा हुआ है देखें 73 physical stores इनके इंडिया के अंदर है और जिसमें से 38 cities के अंदर अभी इनका इंडिया में अभी जो stores है वो 38 cities में है आने वाले टाइम पे company इन stores को और बढ़ाने वाली है लेकिन जो online presence यह company का यानि कि जो online आप shopping कर सकते हो main focus company का उसके उपर ही है तो कि अगर आप देखोगे किस तरीके से online shopping का जो यहाँ बिजनेस model है वो बढ़ रहा है मेरे क्याल से main focus यहाँ पर उसके उपर company देगी अब यहाँ पर इस company की ताकट क्या है यह तो हमने जान लगे कि यह online model है जहाँ पर आप shopping वगेरा कर सकते हो beauty product वगेरा है यह तो हमने जान लिया है लेकिन अगर इसकी ताकट की अगर हम बात करें मलब competitive trend की अगर हम बात करें तो इंडिया की एक leading company है अगर हम देखें तो ज नाइका platform for sale यानि कि जो major brands होती है जिनके product को direct market में बेश नहीं सकते है तो वो नाइका को suggest करते है तो वहाँ पर direct profit नाइका को होता है तो कि देखें अगर नाइका उनके basis पर अगर उनके product उनकी site पे बेच रहा है तो चीछी सी बात है वहाँ पर एक अच्छा commission नाइका ले business ने दिखाया है अगर technology की अगर हम बात करें तो आप सभी को पता हुआ कि कैसे online shopping यहां पर promote हो रही है किस तरीके से लोग अपने घर बैटे-बैटे products मंगाना चाह रहे है तोर में जाके कोई भी मंगाना पच्छन नहीं करता है अगर management team की बात करें तो management team यहां पर काफी अच्छी है अब यहां पर यह company IPO लेकर क्यों आ रही है मलब जो IPO का पैसा है वो यहां पर क्या होने वाला है तो दीके जो new retail stores है company को जो build up करने है company को जो nika fashion के जो new stores है यानि की जो कपड़े होते हैं उनके product चलिए तो वहां पर उसके लिए company को पैसा चाहिए तो उसके फीडेरीस की बात करें तो e-retail, nika fashion और इसके जो और भी brand होगे रहा है और जो वेराओजिस का जो cost होगे रहा है तो उसके लिए यहां पर यह IPO आ रहा है अगर यहां पर बात करें तो और company थोड़ी बहुत अपनी जो borrowing से जो loans होगे रहा है उनको भी repayment करना चाहती है उसक अब company के financials पे नज़र डाल दिये देखे 1116 करोड का revenue 2019 वाले financial year में था उसके बाद अगर आप देखोगे तो यह number around 600 करोड चे बढ़ा है और उसके बाद फिर से यह number 600 करोड चे बढ़ा है तो revenue growth अगर आप देखोगे around 30 to 40% का growth अमें यहां पे year on year विचित पे company के revenue में देखने को मिल रहा है और अगर आप देखोगे company loss में थी पहले लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो 59.8 करोड का यहां पे 2021 में company को profit भी हुआ है और margin percentage भी यहां पे 2.4 percentage देखे यह पूरा technology driven business है यहां पर आप यह नहीं सोच चकते कि यहां पे जो margins होंगे 10-15% होंगे ऐ आप यहां पे री इंवेस्मेंट पे ज्यादा focus होना चीए अपने जो operating profit से उनको कैसे reinvest कर रहे है तो यहां पे नाइका यह चीज़े सारे अच्छी तरीके से कर रहा है जो भी उनके operating profits हो रहे है तो क्वाच्छे से reinvest करके business को grow करने पे यहां पे ज्यादा focus किया जा रहा ह अब यह देखिए 28 October को यह IPO open हो रहा है और 1 November को यह IPO close हो जाएगा अगर हम IPO के price के अगर हम बात करें तो 1125 रुपीज आप मान के चलिए कि एक equity share का आपको देना है और एक lot में यहां पे 12 shares है अगर issue size की बात करें तो issue size यहां पे काफी बढ़ा है तोकि 5351 करोड का यहां प जो company के objectives मैंने आपको बताया थे यानि कि किसलिए company जो पैसा use करेगी यानि कि जो debt वगेरा company repay करेगी अपनी subsidiaries का capital expenditure होगा उसके लिए यह पैसा use किया जाने वाला है अगर offer for sale की बात करें तो around 4721 करोड का यहां पे offer for sale है यानि कि जो company के promoters वगेरा जो private equity players है तो यह पैसा उनके पास जाएगा यह पैसा company के पास नहीं जाएगा अब देखिए जो allotment date है वो है 8 November का यानि उज्जेन आपको पता चल जाएगा कि आपको allotment मिला है या नहीं अगर नहीं मिलता है तो 9 November को आपको refund मिल जाएगा और हाँ अगर आपको allotment मिलता है तो 10 November को आपके demand account म shares आजाएगे और 11 तारिक को यहाँ पर buying and selling यानि की listing हो जाएगी अब अगर यहाँ पर minimum अगर आपको एक lot यानि की cut of price पगर application लगा नहीं तो 13500 रुपे minimum आपके पास होने चाहिए और maximum आप retail investor वाली category के अंदर चयोड़ा lot के लिए apply कर सकते हैं इसके लिए आपके पास 1,89 9,000 रुपीज होने चाहिए अगर आपको डो लाक से उपर की application लगा नहीं तो आप H&I quota में application लगा सकते हैं अब यह देखिए 1.34 का यहाँ पे company का earning पर share है तो अगर उसके basis पर अगर हम देखें तो लगबग यहाँ पे जो EPS अगर हम from valuation point of view से अगर हम बात कहें तो valuation काफी expensive आपको नजर आएगा तो कि 1.34 यानि कि 1.5 रुपे का भी अगर हम EPS अगर मान के चले तो वो 1500 रुपे के साफ के लगबग हजार का यहाँ पे company का price to earning ratio होटा है तो valuation point of view से यहाँ पे चीज़ें नहीं देखनी चीए तो कि अभी अभी company recently profit में आई है यहाँ पे जो profitability growth है आने वाले टाइम पे exponential way में हमें देखने को मिल सकता है तो यह बात आपको समझे नहीं होगी return on network यह जीज बिजनेस में है उसमें 12% का return on network काफी अच्छा है और net asset value भी यहाँ पे 11 रुपे का है तो 11 रुपे के साब से around अगर हम देखे तो hundred times में यहाँ पे price to book ratio company का आत मेरे ख्याल चे all over company is good long term point of wish company काफी अच्छी नजर आती है जो भी यहाँ पे long term investors है उनके लिए मेरे ख्याल चे कोई issues नहीं होंगे में invest करने के लिए हाँ अगर में short term point of wish अगर में बात करें तो listing यहाँ पे कम होगा मुझे ऐसा लगता है तो कि IPO का issue size काफी बढ़िया है लेकिन मुझे लगता है जो सोना कॉंस्तार में होता है यानि कि जिस तरीके से वो IPO के listing के बाद जो rally हुआ है वापे मुझे ऐसा लग करता है कि यहाँ पर definitely एक अच्छा आपका return बन सकता है तो मेरे ख्याल से जरूर यहाँ पर आपने apply करना चाहिए तो दोस्तों मैं hope करूं कि आपको नाइका के IPO के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा अगर आपकी कोई भी queries आप comment कीजिए जरूर आपके comment पर reply करूंगा उके दोस्तों thank you have a nice day